हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले जो लोग कमेंट सेक्शन में कंसिस्टेंटली मुझे आज पूछ रहे थे कि आज हम लोगों ने जो बाज़ार देखा वहाँ पे हम लोग को रैली देखने को मिल रही है। मतलब अगर हम लोग बात करें Sensex की तो लगभग 500% अप्रॉक्सीमेटली जंप करते हुए देखने को मिल रहा है। Nifty में भी बहुत ही ज़बरदस्त जंप है, 100 पॉइंट से भी ज़्यादा की रैली है। तो उसके पीछे की वजह क्या है? क्योंकि अगर हम लोग नॉर्मल पैरामीटर्स जो चेकआउट करते हैं, जिसको मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगा, वहाँ पे अगर हम लोग फिट करके देखें तो कोई भी चीज़ देखने को नहीं मिल रही है। तो सारे सवालों का जवाब आप लोगों को इसी एक वीडियो में मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। एंड जैसे मैंने कहा कि वजह है वो एक मेजर वजह है, और भी अन्य वजह हो सकते हैं, बट ये सबसे मेन वजह है जिसके बदौलत हम लोगों को मार्केट थोड़ा सा आज पॉजिटिव जाते हुए देखने को ज़रूर मिला है। सो वीडियो को स्टार्ट ज़रूर करेंगे, बट उससे पहले ये कहना चाहूँगा, अगर SMKC इस चैनल को आपने पहली बार विजिट किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लेना, साथ में जो बेल आइकन रहता है उसके ऊपर हिट करके रख लेना, तो ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक आपको डेली बेसिस के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, जैसे हम लोग शुरुआत करेंगे यहाँ पे सबसे पहले Sensex को एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे तो 498 मतलब 500 पॉइंट्स की जंप आप लोग कह सकते हैं, डेढ़ परसेंट की रैली है। 35,414 के ऊपर हम लोग को देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं Nifty की भी, सो nifty 50 भी सेम टाइप का ही चार्ट पैटर्न हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। मैं एडजस्ट कर लेता हूँ यहाँ पे, तो आप देख सकते हो 127 पॉइंट से की जब लगभग यहाँ पे रैली देखने को मिल रही है। 10,430 के यहाँ पे Nifty देखने को मिला है। सो यहाँ पे कुछ संकेत है मैं आप लोगों को ज़रूर बताना चाहूँगा, जो मैं हमेशा आप लोगों को कहता हूँ कि जो लोग ट्रेडर होते हैं उनके लिए ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है। इन्वेस्टर्स के लिए वो ठीक ठाक अपने जो स्टॉक्स है उसके ऊपर नज़र रखना होता है, बाकी मार्केट कहाँ जाए इससे उनको ज़्यादा मतलब नहीं होता है। तो शुरुआत अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो यहाँ पे कोई इतना खास शुरुआत नहीं था, बाजार ने लेट यहाँ पे जंप लेना शुरू किया था। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं जो नॉर्मल पॉइंट्स हम लोग जो चेकआउट करते हो, अमेरिकन बाजार हो या फिर उसी के साथ साथ जो दो फ्यूचर्स भी हम लोग चेकआउट करते हैं, उससे हम लोगों को बाजार ये भागते हुए देखने को नहीं मिला है। यहाँ पे एक न्यूज़ है जिसके बदौलत हम लोग को ये बाजार में अच्छी खासी पॉजिटिव संकेत देखने को मिले हैं। तो जो चीज़ मैं आप लोगों को हमेशा बताता हूँ, ऑब्वियसली वो तो फॉलो करना ही है। अमेरिकन बाजार की अगर हम लोग बात करें तो आप लोग देख सकते हैं अच्छे खासे हरे निशान में ही था, उसकी जो क्लोजिंग थी वो भी अच्छा खासा हाई लेवल छू के ही नीचे आई थी, बट इसका इंपैक्ट नहीं था, क्योंकि मैंने कहा था कि अगर इसका इंपैक्ट रहेगा तो बाजार शुरुआत में ही ऊपर जाना चाहिए था, बट शुरुआत में वो ऊपर नहीं था। थोड़ा टाइम हम लोगों को वो कंसल्टेशन फेज में देखने को मिला एंड बाद में उसने सडनली जंप ली। सो यहाँ पे एक ऐसी न्यूज़ आ गई थी जिसके बाद ये मार्केट ने थोड़ी सी अच्छी खासी करवट ली है। तो वही हम लोगों को यहाँ पे देखने, बट उससे पहले जो हमेशा मैं आप लोगों को बताता हूँ वो भी चेक कर लेते हैं। अमेरिकन बाजार का जो फ्यूचर्स है, डो जोन्स फ्यूचर्स, वो अभी हम लोग एक बार यहाँ पे चेक कर लेते हैं। तो आपके सामने यहाँ पे मैंने चार्ट पैटर्न लगा दिया है, आप लोग देख सकते हैं कोई भी यहाँ पे मूवमेंट ज़्यादा नहीं है, बिल्कुल फ्लैट आज के दिन ही हम लोग को देखने को मिल रहा है। एक दिन का ही चार्ट पैटर्न यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया है, आप लोग चाहे तो यहाँ पे देख सकते हो, बिल्कुल फ्लैट है। वरना यूजुअली जो फ्यूचर्स रहते हैं वो मूड बाजार का कभी-कभी सुधारते हैं, बिगाड़ते हैं। सो यहाँ पे भी कोई संकेत देखने को नहीं मिल रहे। सो दुनिया से जो बाजार है, क्या यूरोपियन मार्केट से हम लोगों को कोई अच्छे संकेत मिले तो वो देख लेते हैं। सो यहाँ पे वर्ल्ड के जितने भी मार्केट है उनको हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं।
अमेरिकन बाज़ार तो पॉजिटिव क्लोज हुआ था, बट बाकी बाज़ार अगर आप लोग देखोगे, ब्राज़ील का हो या फिर उसी के साथ साथ यूरोपियन बाज़ार अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे, थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल डाउन कर लेता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं यूरोपियन बाज़ार भी हम लोगों को लाल निशान में ही देखने को मिले हैं। सो इसका अर्थ ये नहीं था, तो ये सारी न्यूज़ जो है हमारे इंडियन मार्केट से ही है, जो कि अभी आप लोगों के सामने मैं यहाँ पे लाने वाला हूँ। सो मैक्सिमम अगर हम लोग ये देखते हैं तो इंटरनेशनल मार्केट में भी हम लोग को लाल निशानी देखने को मिला है। तो चलिए दोस्तों, ये वजह क्या है उसके पीछे हम लोग आ जाते हैं। इसलिए मैं एक बात हमेशा बोलता हूँ, इंडिकेटर्स नो डाउट इंपॉर्टेंट होते हैं, बट उसको हमेशा ओवरकम कर देती है न्यूज़। अगर कोई अच्छी न्यूज़ आ जाती है सो नीचे जाने वाला इंडिकेटर भी ऊपर की तरफ बढ़ सकता है, या फिर सेम वे जो ऊपर वाला है वो नीचे जा सकता है। सारी की चीज़ें वाइस एंड वर्सा हम लोग देख सकते हैं। तो इसलिए हमेशा खबरों के ऊपर आप लोगों का बहुत ही कड़ी नज़र से यहाँ पे ध्यान होना चाहिए। सो आज की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो सबसे हॉट टॉपिक अभी मार्केट में चल रहा है एंड वो है कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड एंड उसकी वैक्सीन से रिलेटेड। आज तक हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें देखी थी, बट अभी इंडिया भी इस रेस में आ चुका है। यस दोस्तों, इंडिया's कोविड नाइन्टीन वैक्सीन अभी ये कैंडिडेट हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है एंड उसका नाम आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, कोवैक्सीन। कोवैक्सीन करके इसका नाम है। सो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अभी तक जितने भी जो दवाई हम लोगों ने देखे थे, ग्लेनमार्क की फेविफ्लू क्यों ना हो, उसी के साथ साथ अगर हम लोग सिप्ला की भी दवाई देखी थी हम लोगों ने, वो सारी कैसी थी, वो यहाँ पे पूरा तरीके से आप लोगों का कोरोना नहीं हटा सकती। वैक्सीन क्या होती है, पूरी तरीके से हटा देती है। ये जो दवाई थी आपकी इम्यूनिटी बढ़ाते हैं एंड आप लोगों को 80%, 88% तक ठीक कर देते हैं। वैक्सीन हमेशा आप लोगों को 100% ठीक कर देते हैं एंड इसीलिए वैक्सीन का आना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यही अभी हम लोगों को ये न्यूज़ पढ़नी है जो कि हम लोगों को ड्यूरिंग द मार्केट देखने को मिली, जिसके बदौलत यहाँ पे सेंटिमेंट्स हम लोग को पॉजिटिव होते हुए देखने को मिला है। जैसे कि हम लोगों ने आज तक सुना है कि कोरोना वायरस से रिलेटेड, वैक्सीन से रिलेटेड बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, इंटरनेशनली न्यूज़ हम लोग को सुनने को मिल रही है, बट इंडिया में एज सच कोई भी बात नहीं थी। सो वैक्सीन डेवलपमेंट से रिलेटेड अभी इंडिया भी इस रेस में आ चुका है, जिसके बदौलत हम लोगों को जो अप्रूवल भी रहता है वो भी यहाँ पे जो कंपनी यहाँ पे बना रही है उनको भी यहाँ पे मिल चुका है। तो यही आर्टिकल हम लोगों को पढ़ना है जिसने बाजार का मूड आज थोड़ा सा अच्छा खासा जरूर किया है। उसी के साथ साथ आप सभी लोगों को पता है जुलाई मंथ है एंड जुलाई मंथ में आप सभी लोगों को ये भी बताना चाहता हूँ जो फेज़ वन फेज़ टू हुआ थे, इंटरनेशनली मैं बात कर रहा हूँ वैक्सीन से रिलेटेड, वो सक्सेसफुल हुए थे एंड उन्होंने ये कहा था कि जुलाई मंथ में हम लोग आखिर में बता देंगे कि हमारा वैक्सीन सक्सेसफुल हो रहा है या नहीं। सो जुलाई मंथ ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। हालांकि जुलाई के बिगनिंग में नहीं, उन्होंने एंड में कहा था। सो यही देखना है कि अभी क्या होता है। फिलहाल तो हम लोग इस न्यूज़ को कंटिन्यू कर लेते हैं, यहाँ पे पढ़ लेते हैं तो आपको भी कुछ ना कुछ फ्री ऑफ नॉलेज मिल जाएगा। सो, मैं न्यूज़ को कोई तोड़ मरोड़ के पेश नहीं कर रहा, आप लोग यहाँ पे खुद भी पढ़ सकते हो। No vaccine has yet been approved for commercial use against COVID nineteen, but over a dozen vaccines from more than hundred candidates globally are being tested in a humans.
India making its headway in the vaccine race earlier this week allowed one of the vaccine candidate to move to human clinical trial. So finally India भी यहाँ पे वैक्सीन से रिलेटेड ट्रायल से रिलेटेड अभी आगे बढ़ने वाले हैं एंड वो कभी बढ़ने वाले इसी वीक में आप लोग देख सकते हैं अर्लियर इन दिस वीक. तो ये बहुत ही अच्छी बात है, ऐसा नहीं कि अगस्त सितंबर की हम लोग बात करें, इसी वक्त हम लोगों को इसी महीने में ये सारी चीज़ें देखने को मिलने वाली है। सो इंडिया से हमेशा उम्मीदें भी ज़्यादा लगाई जाती है, तो ऑब्वियसली ऐसी न्यूज़ आने के बाद कि इंडिया भी इसमें अभी पार्टिसिपेट कर रहा है ऑफिशियली, तो एक बहुत ही अच्छी बात है। सो, जिस तरीके की मैंने बात की थी आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं, Covaxin is India's first vaccine candidate to have gone into human clinical trial. So इसी न्यूज़ के चलते ये आज ही के दिन हम लोग को न्यूज़ देखने को मिल रही है, जिसके बदौलत हम लोग को बाजार यहाँ पे अच्छा खासा मूड सुधरते हुए देखने को जरूर मिला था। सो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप लोग पढ़ सकते हैं, Bharat Biotech the Hyderabad based vaccine major announce this week that its COVID nineteen vaccine candidate has been approved by the DCGI for phase one and phase two human clinical trial. So ये अप्रूवल भी उनको यहाँ पे मिल चुका है, ऐसा नहीं कि अप्रूवल नहीं मिला है। सो ये बहुत ही अच्छी बात है जो कि फाइनली हम लोग कह सकते हैं कि इंडिया भी अभी इस रेस में आ चुका है, जिसके बदौलत हम लोग को अच्छा खासा जंप देखने को जरूर मिला है। थोड़ा सा और आगे पढ़ लेते हैं एंड उसके बाद वीडियो को समराइज कर लेते हैं। सो नेक्स्ट पैराग्राफ की अगर हम लोग बात करें तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, कंपनी की हिस्ट्री के बारे में बताया कि कंपनी ने कभी-कभी क्या-क्या किया है। सो हम लोग थोड़ा सा आगे जाते हैं एंड यहाँ पे वही चीज़ उन्होंने रिपीट की है। यहाँ पे जो परमिशन है उनको यहाँ पे मिल चुकी है इनिशिएट करने से related, phase one phase two human clinical trial से रिलेटेड एंड उसी के साथ साथ वो बहुत कुछ यहाँ पे रिजल्ट भी देखेंगे, उनकी स्टडी भी यहाँ पे करने वाले हैं आगे जाके। सो ये अल्टीमेटली जो फाइनल जो अगर हम लोग हेडलाइन बोले तो ये आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, Covaxin human clinical trial are scheduled to start across the India in a July 2020। मतलब इसी मंथ में, आज फर्स्ट जुलाई, इसी मंथ में हम लोग को ये ट्रायल देखने को मिलने वाला है एंड इसका आउटपुट क्या आएगा उसके बदौलत हम लोगों को आगे भी चीज़ें देखने को मिलने वाली है। सो एक इंपॉर्टेंट बात वापस स्टार मार्केट में जब भी हमेशा यहाँ पे एस्ट्रिक या फिर स्टार लगाता हो तो अलर्ट होना चाहिए। जैसे कि अगर एक न्यूज़ वैक्सीन से रिलेटेड, डेवलपमेंट से रिलेटेड, आगे उसके रोड मैप से रिलेटेड जब बाजार को ऊपर लेके जा सकती है तो याद रखना, मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ कि कोई गलत हो जाए, बट ट्रायल से कभी फेल हो सकते हैं, कभी सक्सेस मिलता है। सो अगर वो फेल भी हो जाता है तो याद रखना मार्केट उतनी ही रफ्तार से नीचे भी आता है, क्योंकि उसी बदौलत हम लोगों को बाजार ऊपर जाते हुए देखने को मिल रहा है। सो एक्चुअल न्यूज़ अगर हम लोग बात करें तो यही हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिली थी। अगर हम लोग बात करें तो और अलग-अलग न्यूज़ भी रहते हैं, जैसे कि कल एक्सपायरी भी है, ऐसी सारी चीज़ें तो मार्केट में हमेशा चलती रहेंगी यूजुअली। बट यहाँ पे अगर न्यूज़ बेस अगर मैं बात करूँ मार्केट ने करवट क्यों ली, तो इस न्यूज़ को आप लोग बेस पकड़ के आगे चल सकते हो। उसी के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट बात भी है, वो भी न्यूज़ में आप लोगों को दिखाना चाहूँगा।
कि अगर पूरी दुनिया की अगर किसी के ऊपर नज़र है तो आप सभी लोगों को बताना चाहता हूँ, मॉडर्ना के ऊपर सभी लोगों की यहाँ पे नज़र है जो कि यूएस बेस है। एंड आप लोगों को ये भी पता है उनके जितने भी अभी तक ट्रायल थे सारे के सारे यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुके थे। एंड उन्होंने ये कहा था कि फाइनल जो ट्रायल रहेगा वो एंड ऑफ जुलाई हम लोग यहाँ पे टेस्ट करने वाले, जहाँ पे हम लोगों को अभी देखने को पड़ने वाला है कि अगर मॉडर्ना ने ये अगर फाइनल टेस्ट कर लिया तो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि इसकी वैक्सीन का जो रिसर्च फेज़ है वो हम लोग को सक्सेसफुल देखने को मिलेगा। जो डेवलपमेंट फेज़ आएगा ऑब्वियसली सबके लिए इतना अवेलेबल करना, उसका वापस एक बार टेस्टिंग करना, ये बहुत ही मैटर करता है। तो ये उसके लिए और भी हम लोग को समय देखने को मिल सकता है। बट हम लोग कह सकते हैं कि बाजार के सेंटीमेंट यहाँ पे अच्छे हो जाएंगे अगर मॉडर्ना जो कि सबसे क्लोजेस्ट हम लोग कह सकते हैं, एंड उसी के साथ साथ और भी कुछ कंपनियां हैं इंटरनेशनली, वो हम लोगों को यहाँ पे वैक्सीन से रिलेटेड बहुत ही क्लोज जाते हुए देखने को मिले हैं। सो इसमें इंडिया भी अभी अभी आया है, बट कोई बात नहीं, हम लोग फोकस ज़रूर रखेंगे। सो मॉडर्ना की अगर हम लोग बात करें कि अगर ये इनका ट्रायल अगर लास्ट फेज जो कि बहुत ही टफ रहता है अगर वो फेल हो जाता है तो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि अमेरिकन बाज़ार में इस मॉडर्ना ने भी एक अच्छी खासी जान ज़रूर डाली थी, जहाँ पे उनके फ़ेज़ वन फेज़ टू बहुत ही अच्छे खासे गए थे डेवलपमेंट के और वो बढ़ रहे थे। तो इसके ऊपर भी आप लोगों की नज़रें रहनी चाहिए, क्योंकि अगर ये फेल हो जाते हैं, फॉर एन एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ, ये पॉसिबिलिटी की बात बता रहा हूँ कि अगर नहीं होता है तो अमेरिकन बाज़ार क्रैश हो जाएंगे, एंड अमेरिकन बाज़ार अगर क्रैश हो गए तो हमारे इंडियन मार्केट में भी गिरावट आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। सो इस तरीके से सारी चीज़ आप लोगों को लिंक करनी पड़ती है एंड आप लोगों को यहाँ पे स्टडी करना पड़ता है। सो आया आशा करता हूँ दोस्तों जितनी भी पॉसिबिलिटी वाली चीज़ें थी वो मैंने आपको बता दी। एंड वापस कहना चाहता हूँ अलग अलग न्यूज़ भी होते हैं मार्केट में, ऐसे में कोई बता नहीं रहा हूँ कि सिर्फ यही है, बट मेजॉरिटीली अगर हम लोग देखने जाए तो ये जो न्यूज़ सामने आई थी कोवैक्सीन से रिलेटेड कि इंडिया को यहाँ पे अप्रूवल भी मिल चुका है जो कंपनी है, तो उसके बदौलत यहाँ पे सेंटीमेंट थोड़े से पॉजिटिव हो चुके थे। सो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज़रूर इसको लाइक कर देना, दोस्तों के साथ मैक्सिमम शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in next video. तब तक के लिए बाय बाय।